त्री ऐसा पॉइंच मतलब स्ट्रीट दोस्तों सौगदे अपका हमारे चानल में और आज हम लोग विंचुंका बेसिक टेप और बेशिक टेकनेक और बेसिक लेव़ल पर क्या क्या प्रैक्टिस कर सकते हैं उसके बाद मुण लोग प्रेक्टिस करने वाले विंचूंग का टेकनिक है और वीडियो आखरी तक देखना दूगि उसके बाद हम लोग उसका टेकनिक भी समझाने वाले कि उसका सेल डिफेंट्स किसका क्या और कैसे हैं कि कि कपाद को व्हों कiley कि इंटर लेकि लेना है लेकि आई हैसा इनर साइट फिर शेंट और हलकासाद नाइए लाइक दिस कैसे अब देख सकते हो यह दूनों लेक को इस तरह से हम लोग स्टांस लेते हैं यह वान लागीस तरहीं हलका सा नीशे बेंड रखना है यह आपका जो फोर से बोड़ी का जो लेवल है बोड़ी का जो वेट है और पूरा का पूरा आपका जमीन के सच लगा हुआ होता है और आप उसके अंदर फेट रहेते हो फोर्स देने के लिए अभी पंच के बारे में समझेंगे पंच मतलब जैसे हम लग पंच यूज होता है यहां से यहां से यहां से यहां से यहां इतना एरिया में वह पंच अटेक करते हैं सामने वाले को इस तरह से खड़े हो जाना है दाउन हो जाओ जाओ बैट अगर इसमें फोर्स फुल पंच मतलब अब ट्रिपल पंच फोर्स फुल मतलब दो पंच मारने के बाद तिसरा पंच प्रेशर के साथ माते हैं से सामने वाले को हम लोग डबल पंच उसके आए कम कुमेंट फ्रण डबल पंच यहां वान टू अभी जब हम तीसरा पंच जैसे वन वन टू थ्री ऐसा पंच मतलब स्टेट टाइट वान टू थ्री मतलब अब तीन पंच मार रहे हो या पिर चार पंच मार रहे हो तो सीधी तरह से मारा जाता है पंच को जब अब लास्ट पंच उस करते हो तो उसको फोर्स फुल पंच मतलब फोर्स देते हैं उस एट को बताया गया था ऐसा घो होता है कि वह सामने वाले को एगदम अपने जगह से काफ़ी दूर तक फेख सकता है पोर्स देने अब उस फोर्स फ्रैंच को फेस लेवल मिदल लवल दोनों लेवल पर उसकर सकते हैं स्टांस के बारे में समझें हम लोग और स्टांस के साथ एक पंच के बारे में समझें पंच किस तरह से होगा वह आपस से आप लोग इस तरह से आप घर पर प्रेक्टिस कर सकते हो एक हैंड को डिफेंट्स में लिया लाइक डिफेंट्स में देट सेकेंड पंच टू ऐसे यहां पर देश्य करते समझें यह प्रैक्टिस आपको करनी एक अधिन्यमे इस जगासे बन रहा है कि आता पांट किहां से बन रहा है इस जगासे टाइट से यहाँ से पंच बनने वाला और स्तेट पंच बनने वाला जब पंच अटक करेंगे तो यह साइट से पंच अटक होगा डिफेंज में इनर डिफेंज आूटर डिफेंज मतलब पंच को डिफेंज किस तरह से करना होता है जैसे पंच अटक आगा पांच पंच साइट कर सकते हैं बैंक को ड़कारोड तक डाउन कर सकते हैं बोलसे धन्टिकि whole तूझ कर सकते हैं वैवब एक वान तो थ्री एक वाइन फूर्स पुस्ट अगेन वाइन वेस्ट इस तरह से करना उसके बारे में समझें प्रीट स्टु सब्रब्स ने अगर अटेक और यह से वन फीड अगर होता है तो भी आप इसको प्रेक्टिस कर सकते हो लेकिन आपके हैंड की स्पीड होनी चाहे हो हैंड की स्पीड क्या है अगीन वापस स्लो देख लो स्लो में किस तरह से होता है एडिक वान लिक इस वाट वाट बड़ावन श्टेग तू सब्सक्राइब कर सकते हो यह वाला मैंने यह फोर्स क्यों किया यह फोर्स किया यह फोर्स किया डबल फोर्स होता है इस तरह यह चिकनिक भी उसका कर सकते हैं लेकिन चलिफेंट से लिएजर और यह देखना है कि आप कैसे ब्लॉक करते हो जिससे पंच को किस तरी से ब्लॉक करते हैं जिससे ओन रहाइक ये को पंच ऐसा स्क्रेट आया यहां पे स्क्रेट पंच निक केक तो टेक हुए डिफेंस वा नीकिक यहाँ पर डबल करे या फिर तीन करे या फिर उस्से ज्याधा करे डिफेंस डाउन लेवल होगा डाउन वन टू टू ट्री पो अगे अटेक सेगेंड ऐसा ही सेगेंड डिफेंट्स भी सिकेंड डिफेंट्स में क्या होता है इनर की जगा पे आउटर मतलब आने वाला पंच को बाहर करेंगे साइड स्टेट रेक वन साइड कैसे साइड क्या इस साइड से जब आपका पंच आएगा तो यह साइड से होगा साइड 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 होता है नहीं यहां पर यह पंच अगर स्ट्रेट आया तो भी साइड कर सकते जैसे यहां से पूश्ट वन डबल आया तो भी side कर सकते, single आया तो भी side कर सकते, one, two, outer, मतलब इनको बाहर किया, punch straight था, punch का length straight था, या फिर force, straight force था, force जो आयी थी, वो straight आयी थी, लेकिन मैंने उसको turn किया, आउटर साइड, आउटर साइड मतलब फेस से आउटर, स्टमक से आउटर, मतलब किसी भी साइड से आउटर करना, स्टमक में भी आया, तो भी आप उसका आउटर कर सकते हो, आउटर कैसे हैं, स्टमक आउटर, स्टमक आउटर, स्टमक आउटर, स्टमक आउटर, स्टमक आउ इस तरह से दो टेक्निग है आज के दो-दो टेक्निक उसा की जो क्योंता पर हैं फेस आइश आउटर स्टमक इननर स्टमक आउटर दोनों सर ली किसी अभी हम लोग ध्यान से दिखना हम अभी अभी जो हो रहा है वो आउचर के लिए बता रहे पहला जो था टेग्निक वो इनर के लिए था वो कोई से लिए इनर मतला डाउन इनर पंच आने वाला डाउन इनर अगें सेकंड नमबर की बता अगे सिग्रेंट फिससाइडर आउटर आउटर तरक सकित मेंक टो ए यह फिर अवह अगया है इसके जगाल पति एर गसार भी कर सकते है लेकिन एक और तेग को आवए ओम को लगना एगी जेसे वान टू ग्रिप इसी तरसे इसी तरसे आउटर के साथ साथ एक दम स्लोली बता रहो उस्लोली देखना हॉआ यह कहाँ पर होने वाला था फेस के आपर होने वाला अटेक को गार्ड किया गया बहुत जान से देखना अए गार्ड हुआ इंदेन है टूर के उपर ही आया स्केट लेकिन मेने आउटर किया उसको बहार किया आउटर मैंने उपके फूरा आॉटर के बादा रहे हैं आटेक अड़ने आटेक कर शपयर थोड़ा सफीड की रहे काल हीठ आएम अटेक अड़्यक्रीं आप ऐखरीप के ऊपड़ा मतलब अटेक बार करते हो फ्रेंदेना दीन काण यह से मत मारना किकि वो ठ्रेक्टिस धिरिवसे करना या फिर आप उसको उंदर पुछ अपना हेंड रख सकते हों छेकेंड नाउटर। देखना गेना इसे कैसे गे सामने वाले को गेば तरह के से म अझाल निचे से निकाल ना यह अगर इसको लिए अधर है मर्शलल ट्रिक्निक में रखना है तो यह रख सती बहुत ही अच्छा टेगनिक है क्योंकि आप किसी को भी नहीं कुछ अटक करने से आप रोड के उपर आप रोड के उपर नहीं कुछ अटक करने से च्रगेश्म का यह से निकल दी। कि यह आपके तीन टेक्निक याद करना बस फीनो कुछ में ने टीन अगर आपको रोड का टिके रह ना है फॉट में रोड पे अगर ठीके रहे नहीं ते तीन टेकनिक हमेशे याद रखना कि काउंटर काउंटर हुक काउंटर काउंटर हुक सामने वाले का कहां पर साइड सेकेंड साइड और थर्ड नमबर हुक मतलब चिल लेवल पर अटेक करके उसको उड़ाना अभी उसके साथ ौमन अटेक एकदम कॉमन अटेक बिल्गोल सिंपल अप रोड फाइट में हो या फिर आप मार्शल अप्ट अगर आपका उश्यू का फाइट या फिर आप किसी भी फाइट में इसको यूज कर सकते हो वह है में फ्रंट मे गिरी मतलब सामने वाले को किक से म मारना स्ट्रेट किक उसके चेस के उपर या फिर उसके चील के उपर बैक साइड से ये पूरा चील के उपर मार के उसको उड़ा सकते हैं कैसे काउंटर के साथ देख पूजिशन वन टो हुख फ्रेंट बैक लिक अडेक स्ट्रेक्ट हुक के साथ कितने बीड़ा फाइडर हो न आपके काउंटर से बचने पाएगा फिर आपका अगरोगे स्पीड अडेक्ट यम्मे में में भी मिक्स मार्शल एड में भी इस अटेक को ज़्यादा कर गी उज होता है आप देखते हो ना देखना आउंटर ज़्यादा बर के लेते हैं और में गीरी मतलब फ्रन्ट लेग किक फ्रेंट में गीरी इसको ज़्यादा गर्ऑ यूज्श करता है और वह वो भी सीदा स्टेट फेस के उपर भी मारते हैं मेहगिरी मिक्स मार्शल एड़ भे फेस के उपर भी आलाओ है अभी समझ के चलो थार्ड पोजिशन पर चलते हैं थार्ड नंबर भे जो अब लोग अभी किया अगर आपके साथ ऐसा कोई अटेक हुआ तो आप विंचूंग लेवल पर किस तरह से है हुक हुक दाउन हुक पहले हुक वान इनर याद रखना हुक अगर यह अटेक रोड पे हुई या फिर फाइट में हुई तो नंबर ट्रिपल है इनर इनर के साथ इनर इनर यह है वान टू ट्री एक हाप आया है इसके गले में इधर है है जहां से दिखना एक दम आराम से कैसे आपने काउंटर कैसे रोका काउंटर किस तरह से रुका ए ध्यान देना सब लोग बिलकून एकदम से आप लोग भी काउंटर किस तरह से रुका गया क्योंकि यह सब चीजे बाहर आपको नहीं सिखने को मिलेगी ना समझाएगा कोई काउंटर किस तरह से रुकता है आप यहापर फाइट कर रहे हो आप लोग भी यहापर करते हो लेकिन जब आपका रोड के ऊपर फाइट होगा या फिर आप किसी बाहर वाले किसा स्ट्रीट फाइड होगा तो आपको काउंटर का सामना करना ही पड़ेगा सबी लोगों को क्योंकि काउंटर पर ही जादा करके मारते हैं सब बैल से लाठी से किसे भी जिस से हम हम हर जिस से वान तू यह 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 काउंटर तो विंचुंग में काउंटर डिफेंस क्या है वोजिशन और एक एग इन तो काउंटर के साथ अटेक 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 काउंटर विफ अटेक काउंटर डिफेंस विफ अटेक एक वन लाइक काउंटर के साथ डिफेंट्स के साथ अटेक अभी वह साथ में कैसे कर दे जए वह कंटीनु आप प्रैक्टिस में लेना है कि सामने साइड कापे गले में इसे पूरी तरफ होता है यहां पर स्केट होता है और और अंधाक्ट अधाक्टें अधाले को मारेंगे ना वह उठे गईने उसके बाद कितना पाउर्फुल अधा हो जैसे हम लोग यहाँ पे गले पे करते हैं इस जगा पे इधर यहाँ पे फिस काउंटर ओके काउंटर के साथ अगर आप काउंटर में इस साइड में अडेक करो सब्सक्राइबख काउंटर विद इल्बो मतलब काउंटर अटेक के साथ किस तरह से होगा उसके बारे में अडेक यह हूख है यह हूख अगर हूख उसने यहाँ से निका लिए तो यहां इस जगा से तो उसके लिए डिफेंट्स किस तरह से यहां से निकाल रहा है इसके लिए वह ऐसे हो रही है अगर यह इधर से निकल ते नेनस्दिक से डी जोटाहिए लेक्षिज पो थे करें एक्षे और कि ख़ूर्स की बहुत अलग अलग्य की डीफिंस के साल है एक्स्ट्रोर्रीर ठरकाइच वॉक काउंटर किसुद लेकर काउंटर स्रेट वन यह काउंटर अगर यह किया है यह डिफेंस में यह साथ में करते हैं पूइशन पड़े नी मी लेवल किया अटैकिंग किक नी लेवल एकदम नी लेवल पर टैक होती है स्टेट लेवल पर टैकिंग में लेकिन यह बहुत है लेवल कि कैसे करना है क्या करना है अगली वीडियो में इसके ज़रूर समझाएंगे लेकिन आप आज के वीडियो में जो सिखाया उसको एक बार वापस से रिपीट कर रहा हूं यहाँ पे पिछे जाने के अलावा आप लोग यहा स्वेकात में रिपीट करोगे रिपीट करने से अच्छा है कि आश तर इस्टार्टिंग से में अगा सिकनड नन्बर से फॉस्ट नंबर तो आप देखी लिए देखी लिए वो सिकन थर्ड हर्ड सेकंडर थर्ड के बारे में समझा जय जो एट हुको इकंडा आउटर 3, 4, आगे, काउंटर, 1, 2, 3, 4, ओके, और लास्ट काउंटर, किसका धाव है, याभी कट करना पड़ेगा, यासे मेरे, लास्ट काउंटर, लास्ट काउंटर, मतलब तिसरा नमबर पे, और इसके बाद आएगा, काउंटर अटेक, ओके, पोजिशन, 1, 1, 2, हुक, 3, कापे, यापे, और लास्ट फोर्थ नमबर काउंटर पे, डिफेंट सिद अटेक है, वो इस तरह से, 1, ओके, यह काउंटर विद दिफेंट सिद अटेक, कैसे, 1, 1, 2, 3, 3, आगे का नहीं देखा तो चलेगा, लेकिन इस वीडियो को देखना, समझना और सीखना, यह पूरा-पूरा बेसिक लेवल पे, जो नए-ने, एकदम नए-ने, स्टार्ट करते हैं, विंग्चों, वो नए-ने में क्या डिफेंट्स करने चाहिए, और कैसे डिफेंट्स करन है, 1, 2, 3, इसकी प्रेक्टिस करने चाहिए, 1, 2, और जरूरी नहीं है, डमी प्रेक्टिस, मतलब आपके बाल डमी हो, इसकी जरूरी नहीं है, आपके बास ऐसा पार्टनर रहेगा, तो भी आप इसकी प्रेक्टिस कर सकते हो, बेसिक लेवल के लिए प्रेक्टिस होती है, आप इसको practice कर सकते हो ठीके आपको बता यह है तीन टेकनिक है चार टेकनिक है आप इसको घर पे आप practice करना वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद और अच्छा लगा तो एक like करना और अच्छा लगा तो practice भी करना तब तब मिलते हैं next video में और next video आपको पता है कि आपको विंग्चू के बारे में आगे का वीडियो अगले अपते आने वाला है ओके so bye